गाइज, इस वीडियो के अंदर बात किया जाएगा कि जो साल का आखिरी सूर्य ग्रहण है वो कब लगने वाला है, क्या सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा, सूर्य ग्रहण का जो सूतक होगा वो मान्य होगा, एक प्रेग्नेंट लेडी को अपने बच्चे को बचा कर रखने के लिए या फिर बच्चे के ऊपर कोई भी बुरा प्रभाव नहीं पड़े, जिस कारण सूर्य ग्रहण के दिन एक प्रेग्नेंट महिला कौन-कौन सी एक्टिविटी करे, कौन से काम को करना है और कौन से काम को बिल्कुल करना नहीं होता है, ये वर्जित माना जाता है। कंप्लीट जानकारी सिंगल एक वीडियो में मैं आप सभी को देने वाली हूँ। मेरे पास क्वेरीज आ रही थी कि सूर्य ग्रहण कब लगने वाला है, कितनी ज़्यादा टेंशन हो जाती है pregnancy के अंदर अगर ऐसा कुछ कोई बता दे तो। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइज। Welcome, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ऑलरेडी आप सबको ये पता है कि सूर्य ग्रहण के पूरे 12 घंटे पहले सूतक लग जाता है, तो सूतक लगने पे भी आपको वही नियम पालन करने होते हैं जो सूर्य ग्रहण के अंदर करने होते हैं। अब चलिए गाइज, हम ये जानते हैं कि एक महिला को कौन-कौन से नियमों के ऊपर ध्यान देना है। देखिए, जैसे ही ग्रहण लगता है उसके कुछ टाइम पहले से सूतक भी लग चुका होता है, तो मेन ग्रहण लगने के पहले आपको नहा धोआ लेना है। नहाने के बाद उजला या पीले रंग का जो भी कपड़ा आप पहनना चाहती हैं पहनिए। हाथों में अपने नारियल रखना है। जिस भगवान में भी आप भरोसा करती हैं उनका नाम लीजिए, मंत्र का जाप कीजिए और कोशिश कीजिए कि ग्रहण स्टार्ट होने के पहले अपने लंबाई का धागा, धागा उजला या सफ़ेद होना चाहिए, उस धागे को कट करके अपने पास रख लीजिए जिस दौरान ग्रहण चल रहा होता है। ग्रहण के समय में आपकी खिड़कियाँ ये सब बिल्कुल खुले नहीं होने चाहिए, क्योंकि हार्मफुल रेडिएशंस आप तक पहुँच सकता है खिड़की के थ्रू या वेंटिलेशन के थ्रू, तो आप इन सबको कवर करके आपको सिंपल सी बात है रख देना है। अब है गाइज, करना क्या क्या है काम। देखिए, खाना पीना अगर कहा जाए तो आप जो खाना चाहती हैं आप खाइए, बस आ, मैं ये चीज़ें इसलिए कहती हूँ कि हर चीज़ में आप तुलसी के पत्ते डालिए। कई बार कुछ महिलाओं को pregnancy के अंदर दवाइयाँ लेनी होती है तो कोई दिक्कत नहीं, ग्रहण है, सूर्य ग्रहण है, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप दवाइयाँ लीजिए, क्योंकि बहुत बार महिलाएं डर जाती है। मैं मेरा एक्सपीरियंस बताती हूँ ग्रहण का। पहले मेरी pregnancy में 3 बार ग्रहण पड़ा था। पहले ग्रहण में मुझे बहुत सारे लोगों ने डराया था तो मैं कुछ नहीं खाई पी थी। उसके बाद 2 दिन तक मैं परेशान थी, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। लेकिन दूसरे ग्रहण में मैंने डिसाइड किया कि मैं सब चीज़ खाऊंगी जो भी मुझे खाना होगा और उसमें तुलसी के पत्ते डालकर। ऐसा भी मान्यता है, क्योंकि बच्चों को हम लोग खाने पीने की चीज़ें बड़े तो कई बार मान लेते हैं, छोटे बच्चों को हम कैसे देते हैं।
सर हर चीज़ में तुलसी के पत्ते डाल के, तो आपके अंदर भी तो एक छोटा बच्चा पल रहा है, जिस कारण से आप हर चीज़ में तुलसी के पत्ते डालकर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर सोने की बात करते हैं तो हाथों को पैरों को बिल्कुल सीधा करके ग्रहण में सोना चाहिए, तिरछा या टेढ़ा नहीं होना चाहिए। आप चाहें तो दाएं करवट में सोएं, चाहे तो बाएं करवट में सोएं, लेकिन सीधा सोएं। ये जो सूर्य ग्रहण है ये बहुत ही कम समय के लिए लगने वाला है, लगभग एक घंटे और आ, कह सकते हैं बारह तेरह मिनट के लिए ही लगेगा, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, इसलिए ये समय आस, आसानी से आपका निकल जाएगा। अब अगर हम बात करें तो ये ग्रहण का भारत में दिखेगा या नहीं दिखेगा। देखिए गाइज, ये ग्रहण जो है ये भारत में दिखाई नहीं पड़ेगा, लेकिन और भी कुछ कुछ देशों में दिखाई पड़ने वाला है। जो ग्रहण है इसकी डेट है 25 अक्टूबर और हमारे यहाँ 24 अक्टूबर को दिवाली है, तो दिवाली के अगले ही दिन ग्रहण पड़ने वाला है। तो इसलिए आपको इस चीज़ के ऊपर ध्यान देना है कि आपको अपने त्यौहार को बिल्कुल भी अफेक्ट नहीं करना है कि त्यौहार है तो फिर ग्रहण है फिर कैसे क्या करना है, मत कीजिए। लेकिन हाँ, ग्रहण जो है इस पृथ्वी पर ही कहीं ना कहीं पड़ने वाला है, इसलिए एक प्रेग्नेंट लेडी अगर बहुत इच्छा है, एक घंटे सवा घंटे का ग्रहण है, आप कुछ नियमों का पालन कर सकती हैं। अब ये है, जाने से पहले बता दूं कि कौन-कौन से काम आपको बिल्कुल नहीं करने हैं। वो काम आपका ये चीज़ होगा कि फ्रूट नहीं काटना है, सब्जियां नहीं काटनी है, सिलाई बुनाई कढ़ाई ये सब स्टॉप कर दीजिए, खाना नहीं बनाना है। ग्रहण से पहले आप खाना बना सकती हैं। ग्रहण के दौरान एक कमरे में आराम से बैठ के भगवान का नाम लीजिए। और जब ग्रहण समाप्त हो जाता है तो उस धागे को पानी के बहाव में या गमले की मिट्टी में आप दबा सकती हैं। सो गाइज, 25 अक्टूबर के दिन को आप ध्यान से रखें, आपको डरने की और घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब और एग्जैक्ट इसके टाइमिंग वगैरह और पूरा चीज़ एग्जैक्ट अभी कंफर्म नहीं हो पाया है, होते ही बहुत जल्द मैं एक वीडियो बनाकर आप सबको इन्फॉर्म करूंगी। Thanks for watching guys, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.